मैं अनीता शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आज मैं बताने वाली हूँ कि ये खूबसूरत सा thalposh kaise banate hain. तो आइए स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट करते हैं। ये धागा पकड़ेंगे हम और इस तरह से घुमाएंगे उंगलियों पे और पीछे को ले जाएंगे। अब हम krosia लेंगे। अब हम नीचे से निकालेंगे और पीछे वाले धागे को हम आगे कर लेंगे इस तरह से। अब हम इसको लॉक कर देंगे। एक, दो, तीन, तीन की चैन बनाएंगे। एक ऐसे घुमाएंगे krosia के ऊपर और इस रिंग में से krosia निकालेंगे, धागा घुमाएंगे, वापस लेंगे, दो में से निकालेंगे और फिर दो में से निकालेंगे, धागा घुमाएंगे, मैजिक रिंग में से निकालेंगे krosia, फिर घुमाएंगे, वापस लेंगे, दो में से निकालेंगे और ये दो में से निकालेंगे। ये हमारे डबल krosia बन जाएंगे इस तरह से। ये हमें टोटल तेरह डबल krosia बना के तैयार करने और एक हमारी ये चैन, तो ये चौदह हो जाएंगे। ये हमने रो कंप्लीट कर ली है। अब हम इस धागे को, जो एक्स्ट्रा धागा है, इसको हम इस तरह से खींच देंगे। अब एक, दो, तीन, तीसरी चैन में हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक कर देंगे इसको इस तरह से। अब एक सिंगल krosia भी बनाएंगे हम इसी चैन में। अब इसके ऊपर हम दो की चैन बनाएंगे, एक, दो, दो की चैन बनाई, धागा घुमाया और दूसरा डबल krosia भी हम इसी पहली वाली चेन में ही बनाएंगे। धागा घुमाएंगे। अब अगली चेन में हम अगली जाली में दो डबल krosia बनाएंगे, एक, दूसरा भी इसी में, दो। हम हर डबल krosia के बीच में दो डबल krosia बनाते हुए अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये रो हमारी कंप्लीट हो गई है। पहले हमारे चौदह डबल krosia थे, अब इसमें ट्वेंटी एट, अट्ठाईस हैं। एक, दो, तीन, हम तीसरी चैन में स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। अब हम तीन की चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन की चैन बनाई, धागा घुमाया और जहां ये चैन बनाई है इसी के ऊपर हम ये जो आगे वाली चैन है इसमें, इसी में हम डबल krosia बनाएंगे इस तरह से। धागा घुमाएंगे। अब अगली चैन में बनाएंगे हम ये जो डबल krosia है इनके बीच में एक डबल krosia. अब आगे वाले में बनाएंगे हम इसमें एक, दूसरा भी इसी में बनाएंगे। इस तरह से हमारी एक चेन और एक डबल krosia, ये दो एक में हो गए, आगे वाले में फिर एक डबल krosia है, अगले में दो हो गए। इसी तरह से हमें दो एक दो एक करके अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। हमने ये तीन की चेन बनाई थी, इस बार हम दूसरी चेन में स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे ताकि आगे चल के ये जो हमारी चेन की लाइन दिखती है वो नहीं दिखेगी। तो एक दो, दूसरी चेन में हम स्लिप स्टिच के साथ ये लॉक कर दिया। अब हम जो यही चेन हमारी जो बची है एक, इसमें हम सिंगल krosia करेंगे तीसरी चेन में, जो दो में किया था अब तीसरी में करेंगे इस तरह से, और ये सिंगल krosia कर दिया। सिंगल krosia करने के बाद हम दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और इसी डबल krosia के ऊपर हम पहले वाले डबल krosia के ऊपर ही हम डबल krosia बनाएंगे इस तरह से। धागा घुमाएंगे। अब हम अगले के ऊपर बनाएंगे एक, अगले, अगले के ऊपर बनाएंगे डबल krosia, दो, अभी अगले के ऊपर हम दो बार बनाएंगे, एक और ये दूसरा भी इसी में। ये हमने एक चेन में दो बना दिए। यहाँ हमारे दो, एक, एक, दो, एक, एक, दो, इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए ये सिंगल krosia किया था, उसके बाद हमने चेन बनाई थी, तो पहली चेन में ही हम इसको लॉक करेंगे स्लिप स्टिच के साथ। अब जो एक ऊपर चेन बनाई थी उसमें भी हम सिंगल krosia करेंगे इस तरह से। अब हम दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और पहले वाले डबल krosia के ऊपर ही हम डबल krosia बनाएंगे इस तरह से। अगले पे बनाएंगे हम डबल krosia बनाएंगे, अगले डबल krosia के ऊपर बनाएंगे, अगले डबल krosia के ऊपर बनाएंगे। अभी हमने दो, एक, एक, एक और अगले के ऊपर हम अब हम दो बार बनाएंगे, एक और ये दूसरा भी इसी पे बनाएंगे।
हमें दो डबल krosia, एक एक एक, तीन बार हमें एक एक डबल krosia बनाना है और फिर चौथे पे हमें दो डबल krosia बनाने हैं। इसी तरह से हमें अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये पांचवा राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। एक सिंगल krosia बनाया था और ऊपर दो की चेन बनाई थी, तो पहली चेन में हम लॉक करेंगे इसको स्लिप स्टिच के साथ इस तरह से। अब अगली चेन में हम इसको स्लिप स्टिच सिंगल krosia करेंगे इस तरह से। इसके ऊपर दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और ये जो डबल krosia बना हुआ है इसी के ऊपर हम डबल krosia बनाएंगे। आगे वाले के ऊपर बनाएंगे हम डबल krosia, आगे वाले के ऊपर बनाएंगे डबल krosia. ये हमारे दो हो गए। तीसरे के ऊपर बनाएंगे हम डबल krosia, चौथा डबल krosia एक बार बना रहे हैं अभी हम इस तरह से, और पांचवें पे दो बनाएंगे हम, एक और ये दूसरा भी इसी में बनाएंगे हम। ये हमने चेन बनाई और उसी के साथ हमने एक डबल krosia बनाया, तो ये हमारे एक में दो हो गए काउंट। फिर हमने एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, इस तरह से हमने चार डबल krosia बनाए। फिर पांचवें पे हमने दो डबल krosia बनाए एक में ही। इसी तरह से हमें चार एक एक बार बनाने और पांचवें पे हमें दो डबल krosia बनाने। इसी तरह से अपना राउंड कंप्लीट करना है। सिक्स रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको लॉक करेंगे। ये हमने सिंगल krosia बनाया था, उसके ऊपर दो की चेन बनाई थी, तो हम पहली चेन में स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे इस तरह से। अब जो हमारी एक चेन बची थी उसमें हम सिंगल krosia करेंगे इस तरह से। अब दो की चेन बनाएंगे, एक दो, दो की चेन बनाई, धागा घुमाया और इस डबल krosia पे हम पहले वाले पे ही डबल krosia बनाएंगे इस तरह से। धागा घुमाएंगे, अगले डबल krosia के ऊपर हम डबल krosia बनाएंगे, एक, अगले के ऊपर बनाएंगे दो, अगले के ऊपर तीन, उससे अगले के ऊपर चार, उससे अगले के ऊपर बनाएंगे पांच, और जो छह छठा krosia है डबल, उसके ऊपर हम दो डबल krosia बनाएंगे, एक और दूसरा भी उसी में।
दो। इस तरह से हम पाँच एक एक बनाएंगे और छठा हम दो बनाएंगे। इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। सेवन्थ रो तक बताया था, उसके बाद एट्थ, नाइन्थ, टेंथ तीन रो बना के तैयार किए। सेवन्थ रो में मैंने दो डबल krosia लिए, उसके बाद एक बार एक, एक बार एक ऐसे करके मैंने पांच बनाए और फिर उसके बाद दो और फिर पाँच। फिर एट्थ रो में मैंने दो बनाए, फिर छः एक एक बार बनाए और फिर यहाँ दो बार, फिर ऐसे ही छः छः एक बार और एक बार दो। नाइन्थ में मैंने सात बनाए और दो, सात और दो ऐसे करके। फिर टेंथ में मैंने आठ और दो, आठ और दो, इस ऐसे करके मैंने अपना राउंड कंप्लीट कर दिया है। अब हम इसको लॉक करेंगे। लॉक करने के लिए ये दूसरी चैन में सिंगल krosia किया था, उससे ऊपर चैन है, उसमें हम स्लिप स्टिच के साथ लॉक करेंगे। पहली चैन में हमने दो चैन बनाई थी। अब ये जो दूसरी चैन है इसमें हम सिंगल krosia करेंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर हम चार की चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार की चेन बनाई। इसके बाद एक दो चेन छोड़ेंगे, तीसरी में हम सिंगल krosia करेंगे। फिर चार की चेन, एक दो तीन चार, चार की चेन एक छोड़ेंगे, दो छोड़ेंगे, तीसरी में सिंगल krosia करेंगे। इसी तरह से हमें चार की चेन और दो चेन छोड़ के सिंगल krosia, इसी तरह से अपना राउंड कंप्लीट करना है। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम ये जो लास्ट की चेन है इसको हम चार की नहीं बनाएंगे, दो की बनाएंगे। दो की चेन बनाकर जहां हमने सिंगल krosia किया था पहले फर्स्ट टाइम, उसमें हम डबल krosia बनाएंगे। ये जो सिंगल krosia बनाया था, धागा घुमाया और इसमें हम डबल krosia बनाएंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर हम पाँच की चेन बनाएंगे। पहले हम चार की बना रहे थे, पाँच की बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच, पाँच की चेन बनाई। अगली चेन में सिंगल krosia बनाएंगे। अब एक दो तीन चार पाँच और अगली चेन में सिंगल krosia.
इसी तरह से हम पाँच की चैन और हर जाली में सिंगल krosia, इसी तरह से अपना राउंड हम कंप्लीट करेंगे। राउंड बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। हमने आपको जाली की पहली और दूसरी रो बताई थी। इसके बाद मैंने एक दो तीन रो बना के और तैयार कर लिए हैं। पहली रो हमारी चार चेन की थी, फिर पाँच चेन की, फिर छः चेन की, सात चेन की और ये आठ चेन की। हर जाली में हमने एक एक चेन बढ़ाई है और इसी तरह से सारा राउंड कंप्लीट किया है। आठ की चेन थी। इसके बाद हम अगली चेन में सिंगल krosia के साथ लॉक कर देंगे इसको इस तरह से। अब हम धागा घुमाएंगे और अगली चेन में डबल krosia बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। ये हमने दस डबल krosia बनाए। अब अगली जाली में हम सिंगल krosia करेंगे इस तरह से। अब फिर अगली में धागा घुमाएंगे और अगली में हम दस डबल krosia बनाएंगे। इसी तरह से हम एक में दस डबल krosia, एक में सिंगल krosia, अगली में दस डबल krosia और फिर अगली में सिंगल krosia, इसी तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट कर लेंगे।
ये रो बन के हमारी तैयार हो गई है और बहुत ही सुंदर और प्यारा thalposh लग रहा है। उम्मीद करती हूँ कि मेरे समझाने का तरीका आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। Thank you.